हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद की आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों फिर आ गए हम आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर। आज की हमारी वीडियो है inverter air conditioner में जो आउटडोर में जो pcb board लगा हुआ रहता है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों आउटडोर में जो pcb board लगा हुआ रहता है इत्तेफाकन कभी ख़राब हो जाता है, उसको हम रिपेयर करने की कोशिश करते हैं लेकिन वो रिपेयर नहीं होता, या उसको हम रिप्लेस करने की कोशिश करते हैं, बाज़ औक़ात मार्केट में अवेलेबल नहीं होता, तो उस हालत में हम एक Universal pcb board का इस्तेमाल करते हैं। आज की इस video में मैं यही बात आपसे करूंगा कि inverter air conditioner में आउटडोर में कौन सा pcb board लगाते हैं जो Universal pcb board होता है। आज मैं एक pcb board लेकर आया हूं जो universal DC AC inverter control system for split air conditioners, जिसका मॉडल नंबर है Y Y U eight zero A. दोस्तों मेरा नाम है अब्दुल कलीम, आप देख रहे हैं Tech9 india YouTube channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। और एक ज़रूरी बात, अगर मेरे चैनल को आप सपोर्ट करना चाह रहे हैं तो JOIN button पर प्रेस करें और हमारे मेंबरशिप के ऑप्शंस चॉइस कर लें, मेंबरशिप ले लें। दोस्तों वीडियो आगे बढ़ाता हूँ। आगे बढ़ाने से पहले हम इस बॉक्स का ये जो बोर्ड है, बोर्ड की हम अनबॉक्सिंग करेंगे। इस बॉक्स की देखेंगे इसमें क्या-क्या चीज़ रहती है और हम इस बोर्ड को किस तरह connection करते हैं, इसमें क्या-क्या है आपको तफसील में बताऊँ। दोस्तों सबसे पहले हम इस बॉक्स की अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इस बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। सबसे पहले तो एक यूज़र मैनुअल है इसमें, जो इंस्टॉल करते वक्त इसको एक बार रीड कर ले तो बेहतर रहेगा और इसके बारे में आगे भी बताऊंगा मैं। एक जो इंडोर का pcb board है और इसके connection कैसे है वो भी बताऊंगा। दूसरी चीज़ और एक ये रहा आउटडोर का pcb board. ये सारे connection करके आपको बताऊंगा मैं। इसको भी बाजू रखते हैं। ये मेन जो है आईपीएम है, ये भी आउटडोर में इंस्टॉल होता है। इसके भी connection किस तरह करते हैं ये भी आगे बताएंगे हम। तीन pcb board है इस बॉक्स में और एक रिमोट है। बिट क्वालिटी अच्छी दिख रही है इसकी। साथ में एक ट्रांसफार्मर है जो कि बारह वोल्ट ज़ीरो थ्री एम्पेयर्स का है और साथ में दो सेंसर दिए हुए हैं, एक कायल सेंसर है। इन सारी चीज़ों को मैं बाजू रखता हूँ और इनके connection बताता हूँ। इस बोर्ड को किस तरह इंस्टॉल करते हैं आप ये मेरी पिछली VIDEO में देख सकते हैं आप। जैसा कि कॉमन नॉर्मल जो ac में अपन यूनिवर्सल बोर्ड जो जिस तरह इंस्टॉल करते हैं, सेम इंडोर में भी आप उसी तरह इंस्टॉल कर सकते हैं। चाहे तो आप मैं आई बटन में उसकी VIDEO दे दूंगा, आप वहाँ से वो VIDEO भी देख लें आप एक बार। दोस्तों सबसे पहले हम ये इंडोर का जो pcb board है इसके connection कर लेंगे और इस बोर्ड को पहले जान लेंगे हम कि इसमें कौन-कौन से connection है और कहाँ-कहाँ पर क्या लगता है। दोस्तों ये बोर्ड ओनली ac मोटर पे काम करता है, जबकि inverter ac में तकरीबन ब्रांड्स में डीसी मोटर लगी हुई आती है। लेकिन इंडोर के इंडोर की बात कर रहा हूँ मैं, इंडोर में डीसी मोटर लगी हुई आती है। लेकिन जब ये बोर्ड आप डाल रहे हैं तो ये जो साथ में जो बोर्ड दिया हुआ है इस पर सिर्फ ac मोटर रन करेगी। अगर आपकी इंडोर में अगर डीसी मोटर है तो या तो आप मोटर को रिप्लेस कर लें, या नहीं तो इस बोर्ड को रिप्लेस करके और एक इसमें डीसी बोर्ड मिलता है, वो बोर्ड भी आप लगा सकते हैं। डीसी मोटर का भी बोर्ड मिलता है, वो भी लगा सकते हैं आप। जो कि अभी ac मोटर के लिए यहाँ पर पीजी मोटर होना चाहिए, यहाँ पर पीजी connection है, यहाँ पर मेन connection है। ये जो है ऑटो स्विंग के है, जो कि दो दिया हुआ है। जो आपका छोटा जाक है तो छोटा जाक लगाएं, या बड़ा जाक रहे तो बड़ा जाक लगाएं। ये डिस्प्ले के है, इधर सेंसर, ये सेंसर, ये ट्रांसफार्मर्स, ये न्यूट्रल सप्लाई है, ये फेस है और ये आउटपुट जो कंप्रेसर के लिए आउटडोर को जो जाता है आउटपुट है। दोस्तों और एक भी बात है, जो inverter ac में हमें आउटपुट के लिए तीन वायर दिए जाते हैं। एक तो रहेगा न्यूट्रल, दूसरा फेस, तीसरा कम्युनिकेशन। लेकिन यहाँ पर आपको कम्युनिकेशन का कोई वायर नहीं मिलेगा। इस बोर्ड के लिए कम्युनिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। डायरेक्ट आपको न्यूट्रल फेस पे आउटडोर चालू हो जाएगा और इसके connection आपको कर दूंगा, अभी करके बता दूंगा। इसके बाद हम आउटडोर को किस तरह connection करते हैं वो भी बताऊंगा मैं। सबसे पहले हम ट्रांसफार्मर लगा लेंगे। एक कायल सेंसर है जो कायल पे लगता है और एक रूम सेंसर है जो ऑपरेटर के ऊपर होता है। और यहाँ पर इसको जॉक लगा लेंगे हम, डिस्प्ले का जॉक। डिस्प्ले में भी देखिए आप यहाँ पर टेम्परेचर देख शो करेगा और कंप्रेसर का आउटपुट जो है उस टाइम पे ये लाइट ब्लैंकिंग होगी, यानी कि टाइम डिले यहाँ पर शो करेगा। और ये ऑटो के लिए बटन है यहाँ पर, ये आईआर सेंसर है डिस्प्ले पर। आईआर सेंसर यानी कि आप रिमोट ऑपरेट करने के लिए ये डिस्प्ले आप इंडोर पर बाहर लगा लें या इसको इसके जो कवर से कवर खोल के आप अंदर भी सेट कर सकते हैं। ये रहे इंडोर के pcb के connection. अब हमें जो तीन बोर्ड दिए हुए हैं, आउटडोर का जो बोर्ड का connection है वो किस तरह करते हैं। यहाँ से जो आउटपुट जाता है ये टर्मिनल पर आप एक न्यूट्रल देंगे, आप यहाँ पर फेस देंगे जो कि इनपुट है। जब आउटपुट यहाँ से देंगे तो यहाँ से एक जॉइंट जॉइंट कनेक्टर जो रहता है वो कनेक्टर पे जाएगा। अब कनेक्टर तो नहीं है लेकिन मैं डायरेक्ट दे रहा हूँ मैं। ये जो येलो वाला अर्थ है, ब्लू न्यूट्रल है और एक फेस है इनपुट। जब फेस यहाँ पर लगा रहा हूँ मैं, अर्थ को तो छोड़ दें, कनेक्टर में आ जाएगा, न्यूट्रल यहाँ पर लगा दिया। अब ये बोर्ड से ये बोर्ड का कम्युनिकेशन हो गया है। अब इस बोर्ड से उस बोर्ड को किस तरह कम्युनिकेशन करते हैं वो आपको बताऊंगा मैं। और एक चीज़ दोस्तों, इंडोर की मोटर के बारे में तो बता दिया आपको मैं क्या ऑप्शंस है। दूसरा आउटडोर के लिए, आउटडोर में भी तकरीबन आउटडोर में जो फ़ैन मोटर होती है हमें हीट एडजस्ट करने के लिए वो डीसी भी होती है और एसी भी होती है। इस बोर्ड में दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पर जो टर्मिनल दिया हुआ है ये डीसी मोटर के लिए है। अगर आपके आउटडोर में एसी मोटर है तो यहाँ से एसी के लिए न्यूट्रल और लाइन दो connection है और यहाँ पर कैपेसिटर है। अगर आपके आउटडोर में एसी मोटर है तो उसके लिए इस मॉडल पर यहाँ पर छः स्विचेस दिए हुए हैं, यानी कि इसको गेट स्विच कहा कहा जाता है। एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर नंबर भी है, देखिए आप।
अगर आपके आउटडोर में एसी फ़ैन मोटर है तो उसके लिए हमें फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ये तीसरा वाला जो गेट स्विच है इसको ऑन करना है। अगर डीसी मोटर है तो इसको हमें छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। एसी मोटर रहने पर ही सिर्फ इसी बटन को ऊपर करना है। और इसमें दूसरे बटनों का क्या काम है आगे बताऊंगा मैं। और यहाँ पर एक एलईडी दी हुई है, ये एलईडी का भी क्या काम रहेगा वो भी आगे बताऊंगा मैं आपको। यहाँ तक के जो connection है आपको बता दिया हूँ मैं। ये दो तो आउटडोर की फ़ैन मोटर के एसी के लिए है, अगर डीसी रहा तो यहाँ पर है। ये दो जो है कैपेसिटर के है। अब यहाँ पर इस बोर्ड पर दो वायर इस तरफ दिए हुए हैं, तीन वायर इस तरफ दिए हैं और एक जिग वायर है। इस जिग वायर की मदद से हम जो आईपीएम मॉडल है इसको कनेक्ट कर लेंगे। और इस आईपीएम मॉडल में कौन कौन से connection है वो देखेंगे आप। एक, दो, तीन ये कंप्रेसर के है और यहाँ पर लाइन सप्लाई जो है इस बोर्ड से इस बोर्ड को जो कम्युनिकेशन सप्लाई जो आ रही है वो देखिए, यहाँ पर ब्लैक एक लिखा हुआ है, न्यूट्रल, और यहाँ पर ब्राउन, ये वाला और ये वाला, ये जो कम्युनिकेशन के, यानी कि आईपीएम को जो कम्युनिकेशन हो रहा है, सॉरी कम्युनिकेशन बोल रहा हूँ मैं, सप्लाई है। यहाँ पर न्यूट्रल दे देंगे, यहाँ पर सप्लाई दे देंगे। ये दो connection यहाँ पर हो गए। अब उसके बाद ये जो ब्लैक वाला है यहाँ पर दे देंगे और जो बाकी दो रेड है एक वायर यहाँ पर आ जाएगा, दूसरा वायर यहाँ पर आ जाएगा। इस तरह से ये आईपीएम के connection हो गए हैं। रहे कंप्रेसर के, वो भी आगे बात करूँगा आपको मैं। और एक जो सेंसर लगा हुआ है ये डिस्चार्ज लाइन पर दे देंगे आप, या नहीं तो जो हमारा हीटिंग कॉयल होता है कॉयल के पास लगा देंगे। ये हीट सेंस करने के लिए है। दोस्तों ये जो कम कंप्रेसर के जो connection है यू वी डब्ल्यू, ये connection देने से पहले आप आपका जो पुराना आउटडोर है जिस पर अब ये बोर्ड इंस्टॉल कर रहे हैं उस कंप्रेसर को पहले आप मल्टीमीटर से चेक कर लें, आपके तीनों टर्मिनल पर सेम सेम रेसिस्टेंस आ रहे हैं या नहीं, यानी कि जैसा कि तीन टर्मिनल है, एक, दो, तीन, यू, वी, डब्ल्यू, ये तीनों से जो कंटिन्यूटी हम चेक कर रहे हैं, उस कंटिन्यूटी हमें तीनों की कंटिन्यूटी सेम रेजिस्टेंस पर बतानी चाहिए। अगर कम ज़्यादा बता रहे हैं तो इस बोर्ड को इंस्टॉल मत करें ताकि बोर्ड डैमेज हो सकता है। दूसरी बात दोस्तों, जब ये बोर्ड इंस्टॉल कर रहे हैं आप तो आईपीएम को जो पुराना बोर्ड आप निकालते हैं वहाँ पर एक हीट सिंक लगा हुआ रहता है, उसी हीट सिंक के ऊपर यहाँ पर जो तीन होल दिया हुआ है, एक, दो, ये तीन, इस बोर्ड को उसी हीट सिंक पर इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने से पहले अब एक हीट सिंक का पेस्ट रहता है जो इस तरह होता है, जो थर्मल ग्रीस भी कहते हैं, इसको हम यहाँ पर पेस्टिंग कर लें, जो वाइट लगा हुआ रहता है उसके ऊपर रखकर इंस्टॉल कर लें। दोस्तों जब सारे connection देने के बाद हम जब एसी को ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो एलईडी है, ये एलईडी तीन मिनट तक ब्लिंकिंग होंगी, उसके बाद कंटिन्यू आएंगी। यहाँ पर भी एक टाइम डिले दिया हुआ है, तीन मिनट का टाइम डिले है, इसमें भी तीन मिनट का टाइम डिले है। टोटली आपको आउटडोर रन होने के लिए तकरीबन पाँच से छः मिनट का टाइम लेगा है। अब सेफ्टी के लिए आपको मैं बताया हूँ कि आपको इंस्टॉल करने से पहले एक तो आपको कंप्रेसर चेक कर लेना है ताकि उसके जो ओम्स है इक्वल है या नहीं। दूसरी चीज़, बेस्ट रिजल्ट के लिए आईपीएम ख़राब नहीं होने के लिए यहाँ पर हीट सिंक लगाएं एक्स्ट्रा और उसके बीच में आप इसका पेस्ट लगा लें। और सारे connection को आप फिर समझने के लिए बोर्ड के पीछे भी connection का एक डायग्राम दिया हुआ है, उस डायग्राम को देखकर भी आप इस बोर्ड को इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों ये मैंने बोर्ड तकरीबन तीन चार एसी पर इंस्टॉल किया हुआ है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। इसको मैं ऑफलाइन पर ही परचेज़ किया हूँ, उसी के बाद ये VIDEO बना रहा हूँ। दोस्तों अगर ये VIDEO आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने अपने ग्रुपों में शेयर करें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ subscribe कर लें। अल्लाह हाफिज़।